Super tasty broccoli की recipe शेयर करें जो कि बहुत ही चटपटी बनकर के तैयार होती है और साथ में without stuffing ये मिनी पराठा बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बनाइए फ्रेंड्स। तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप सभी को मेरी मेहनत अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को subscribe और मेरी वीडियो को like ज़रूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, broccoli तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें broccoli खाना तो बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है, पर उन्हें ये पता नहीं होती है कि broccoli के बहुत सारे फ़ायदे हैं, तो ये हमें खाने में ज़रूर ही यूज़ करना चाहिए। अगर broccoli मिल रही हो तो इसे ज़रूर ही आप अपने खाने में इस्तेमाल करने। ये जो है डायबिटीज़ में भी फ़ायदा करती है, इसमें विटामिन ए, सी और जिंक भी पाया जाता है। तो मैंने इस तरह से broccoli का यूज़ किया है, इसे बीच से कट कर लिया है। तो broccoli के फूल को तोड़ ले और बीच से कट कर छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके फिर इसे अच्छे से वॉश कर लीजिए। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है, उसमें डाल दिया है तेल। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब हमें इसमें डाल देना है ग्रीन चिली और फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा। उसके बाद हमें डाल देना है यहाँ पे बारीक बारीक कटा हुआ लहसुन की कलियाँ, गार्लिक, इसे भी हमें डाल देना है। और तब यहाँ पे डालना है हमें broccoli, जिसे मैंने वॉश करके छान कर रख लिया था। तो वो अच्छी तरह से वॉश कीजिएगा broccoli को और उसे इस तरह से डाल देना है। देखिए कितना सुंदर इसका कलर आया है, ग्रीन ग्रीन सा। अब यहाँ पे मैंने ले लिया एक बड़े साइज़ का प्याज, उसे इस भी इस तरह से हमने कट करके डाल दिया है और इसे मिक्स कर दिया है। बहुत ही जल्दी और बन करके ये तैयार हो जाती है। अब मैं यहाँ पे ले ली हूँ दो मीडियम साइज़ का टमाटर, उसे मैंने क्यूब्स में कट किया है। तो टमाटर को क्यूब्स में कट करके डालिएगा, बहुत ही tasty बनेगी और चटपटी भी। अब इस स्टेज पे हमें डाल देना है यहाँ पे हल्दी पाउडर, turmeric powder. अब इस यहाँ पे डालना है स्वाद के अनुसार नमक, अकॉर्डिंग टू टेस्ट। इसे डाल करके हमें मिक्स कर लेना है। बस इतना ही हमें मसाले ऐड करने हैं और इतना ही हमें पकाना है। तीन से चार मिनट हमें बनाने में इसे लगा है। बिल्कुल भी कम समय में ये बन करके तैयार हो जाती है। झटपट से ये इंस्टेंट बनने वाली recipe है। चलिए अब गैस को ऑफ़ कर देते हैं। इसी स्टेज पे गैस को ऑफ़ कर दीजिए और इसे सर्व कर लीजिए। देखिए कितना सुंदर कलर आया है और खाने में भी बहुत ही tasty बनी है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे आटा ले ली हूँ। एक बाउल में मैंने whole wheat flour ले लिया है, उसमें डाल लिया है नमक। फिर यहाँ पे मैंने ले लिया है अजवाइन और कलौंजी, इसे मैंने क्रश करके डाल दिया है। अब यहाँ पे हमें डाल देना है oil. इस तरह से आटा लगाइएगा ना तो जब भी आप पूरी पराठे या रोटी कुछ भी आप बना रहे हैं, अगर उसे काफ़ी देर आपको रखना है तो इस तरह से आटा लगाइएगा तो बहुत ही tasty और सॉफ्ट बन करके तैयार होगी। आप देर तक भी अगर आप अपने रोटी, पराठे, पूरी किसी भी चीज़ को आप रखेंगे ना तो बिल्कुल ही सॉफ्ट रहेगी। मैं जब भी लगाती हूँ, जब मुझे देर तक रखना होता है या बच्चों के लंच बॉक्स में डालना होता है तो मैं इसी तरह से अपने डो को तैयार करती हूँ। तो आप सभी भी इसी तरह से डो तैयार कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है देखिए हरा मटर।
तो मैं सोची कि आज चलो हरे मटर की कुछ स्पेशल recipe शेयर करती हूँ अपने फ्रेंड्स के साथ। तो देखिए हरे मटर को मैंने छील लिया है और उसे इस तरह से हरे मटर को दाने को मिक्सर जार में डाल करके थोड़ा थोड़ा पानी डालकर स्मूथ पेस्ट बना लिया था। अब इसे हमें आटा में डाल करके अच्छी तरह से डो तैयार करना है। तो इस तरह से आप तैयार तैयार कीजिएगा डो को, बहुत ही tasty ये आपकी क्रिस्पी पूरी बन करके तैयार होगी। और जब आप अपने बच्चों के लंच बॉक्स में डालेंगे ना तो वो आ करके आपसे पूछेंगे, मम्मा आप कहाँ से इतनी सारी आइडियाज़ लाते हो? पर मम्मा जो होती है ना, अपने बच्चों को खिलाने के लिए कुछ ना कुछ करती ही रहती हैं। बस उनके मन में ये होती है मम्मा के कि बच्चों के पेट में सब्जी तो कैसे ही डाल दूँ। तो देखिए झटपट से ये recipe बनाइएगा फ्रेंड्स। तो अब मैं देखिए हाथों को इस तरह से ग्रीस कर ली हूँ ऑयल से और अब यहाँ से आटा से एक लोई तोड़ लूँगी, छोटे साइज़ का लोई मैं तोड़ लूँगी और इसे मैं इस बेल लूँगी। तो आप चाहे तो इस पर ड्राई आटा भी लगा सकते हैं, सूखा आटा लगा करके भी आप बेल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे ऑयल के साथ ही बेलूँगी और इसे अच्छी तरह से हमें बेल लेना है। तो मैंने बीट रूट की पूरी की recipe भी शेयर की है, उसकी लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। वो भी बहुत ही tasty बन करके तैयार होगी। आप अपने बच्चों के लिए जब बना रहे हैं तो कुछ ना कुछ अपना दिमाग लगाइए फ्रेंड्स, या फिर anshu ka pakwan में आप ज़रूर देखिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर subscribe कीजिएगा। मैं आपके बच्चों के लिए बहुत ही tasty tasty recipe share करूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ पे पूरी बना करके तैयार कर लिया है। अब एक दूसरा से दे बता देती हूँ। देखिए इस तरह से हमें मिनी पराठा बना लेना है। तो देखिए जो बच्चों के लंच बॉक्स में जब आप डालेंगे ना तो आपके बच्चे तो लंच बिल्कुल ही फिनिश करके आएंगे, आप भी बहुत खुश हो जाएंगे। तो इस तरह से ज़रूर try कीजिएगा। ऑयल को हमें गर्म कर लेना है हाई फ्लेम पे। जब ऑयल गर्म हो जाती है इस तरह से आटा का टुकड़ा डाल कर देख लीजिए। देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा और मीडियम फ्लेम पे हमें अच्छी तरह से पूरी को दोनों साइड से पलटते हुए हमें इसे पका लेना है। देखिए without stuffing हमारा ये पूरी बनकर के तैयार हो गया है, वो भी matar ki puri. तो हमें इसमें स्टफिंग करने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ी। और इस तरह से आप अगर अपने बच्चों को बना कर देंगे ना तो उन्हें बहुत ही पसंद आएगी। सच मानिए फ्रेंड्स, इस तरह से एक बार ज़रूर try कीजिएगा। अब देखिए मिनी पराठा भी मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ डाल करके। कितना सुंदर लग रहा है ना मिनी पराठा। इस तरह से बनाइएगा दोनों साइड से सेक करके, और जब आपके बच्चे लंच फिनिश करके आएंगे तो आप तो बहुत ही खुश हो जाएंगी। तो है ना कितनी अच्छी recipe फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर try कीजिएगा वो ब्रोकली की ड्राई recipe और साथ में without stuffing ये पराठा और पूरी। तो कितनी सुंदर हमारी क्रिस्पी पूरी बन करके तैयार हो चुकी है। आप देखिए इस तरह से ज़रूर बनाइएगा, जब भी आपका मन हो तो झटपट बनाइएगा फ्रेंड्स। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आप सभी को मेरी recipe और मेरी मेहनत कैसी लगती है फ्रेंड्स। मैं इसी तरह से आप सभी के साथ आसान आसान सी recipe और झटपट बनने वाली recipe शेयर करूंगी, जिससे कि आपके बच्चे भी लंच बिल्कुल ही फिनिश करके आएँ और घर वालों को भी जब आप बना करके इस तरह से पूरी खिलाएं तो उन्हें बहुत पसंद आए। चलिए मिलते हैं फिर से नई recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में।